हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी का आज की इस नई वीडियो में। तो आज की वीडियो जो मेनली बनाई गई है वो B.Ed councelling के रिगार्डिंग है। तो जितने भी स्टूडेंट जिन्होंने Sri Dev Suman Uttarakhand University का B.Ed एंट्रेंस एग्जामिनेशन दिया था, तो उन स्टूडेंट के लिए वीडियो काफ़ी हेल्पफुल रहने वाली है। आप इस वीडियो को एंड तक देखें। तो सबसे पहले हम यहाँ पे बात करेंगे कि जो आपकी B.Ed councelling है वो कब से कब तक होगी, और जो आपके अदर डाउट हैं कि काउंसलिंग के फर्स्ट राउंड में आपको क्या करना है, आपको काउंसलिंग कैसे करनी है, आपको कौन-कौन से कॉलेज फिल करने हैं और कॉलेजेस की फीसेस कितनी हैं, तो सब कुछ हम डिस्कस करने वाले हैं। तो आप इस वीडियो को एंड तक देखें जिनको भी B.Ed में एडमिशन लेना है। तो देखो, सबसे पहले हम बात करेंगे कि आपकी B.Ed की काउंसलिंग कब से कब तक होगी। उसके बाद हम बात करेंगे कि आपके कौन-कौन से कॉलेजेस हैं, उनकी फ़ीस कितनी है, आपको चॉइस फिलिंग कैसे करनी है, आपको काउंसलिंग कैसे करनी है, सारी बात हम करने वाले हैं इस वीडियो में। तो सबसे पहले आप देख सकते हैं ये नोटिफिकेशन 22 तारीख का है और यहाँ पे लिखा गया है कि जो Sri Dev Suman Uttarakhand University की जो B.Ed 2022 से 24 तक की जो काउंसलिंग होगी वो आपकी जो होगी तेईस तारीख से लेके आपकी 27 तारीख तक ऑनलाइन होगी। ठीक है, यानी कि आपको वेबसाइट के थ्रू ही ये काउंसलिंग होगी। आपको वेबसाइट का लिंक डिस्क्रिप्शन में यहाँ पे मिलने वाला है। ठीक है, तो 27 तारीख तक आपकी फर्स्ट राउंड की काउंसलिंग होगी। अच्छा, अब यहाँ पे आप देख सकते हो कि फ़ीस का स्ट्रक्चर यहाँ पे बताया गया है। S C, S T, O B C, sorry, general और ओ बी सी की जो फ़ीस है वो आपकी सात सौ रुपये है और एस सी, एस टी और ई डब्ल्यू एस की फ़ीस यहाँ पे आप देख सकते हैं चार सौ रुपये बताई गई है। ठीक है, तो मतलब जो आपकी काउंसलिंग यहाँ पे होनी है वो आपकी तेईस तारीख से लेके सत्ताईस तारीख तक होगी। अब आपको बताएंगे आपको काउंसलिंग कैसे करनी है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, ये इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। क्लिक, यहाँ पे आप देख सकते हो, click here to view counselling notification. यहाँ पे आपको नोटिफिकेशन जो कि हमने आपको दिखा दिया है। ठीक है, और यहाँ पे लिखा है, यहाँ से आपको काउंसलिंग के लिए फॉर B.Ed councelling, तो यहाँ पे आपको क्लिक करना है। ठीक है, यहाँ पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे, यहाँ पर आपको अपना रजिस्ट्रेशन नंबर डालना है और अपना पासवर्ड डालना है, then login कर। तो जो आपको अपनी काउंसलिंग करनी है वो थ्री स्टेप में करना है। फर्स्ट स्टेप में आपको अपनी फ़ीस सबमिट करनी है और सेकंड स्टेप में आपको काउंसलिंग का फॉर्म यहाँ पे भरना है, जो कुछ डिटेल्स वहाँ पे मांगी जाएंगी, और थर्ड स्टेप में आपको काउंसलिंग का लेटर डाउनलोड करना है। इतना करने पर आपकी काउंसलिंग कंप्लीट हो जाएगी। ओके, तो आपको समझ आ गया होगा कि आपको काउंसलिंग कैसे करनी है। और यहाँ पे कॉलेज के चॉइस फिलिंग का ऑप्शन आएगा, तो मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि आप कौन से कॉलेज को फर्स्टली चॉइस करें। उनकी फ़ीस का पहले हम कंपैरिजन करेंगे, then आपको समझ आएगा कि आपको कौन सा कॉलेज बेटर आपके लिए रहने वाला है। तो देखो, आपको यहाँ पे तीन टाइप के कॉलेज मिलेंगे। ठीक है, पहले वो कॉलेज जो गवर्नमेंट है और कम्प्लीटली फ्री है, मतलब वहाँ पे फ़ीस आपकी बहुत कम रहेगी। दूसरे जो कॉलेज आए वो हैं सरकारी कॉलेज होंगे, लेकिन वो सेल्फ फाइनेंस होंगे, मतलब वहाँ पे जो फ़ीस होगी वो प्राइवेट और सरकारी के बीच की होगी। और थर्ड जो कॉलेज है वो प्राइवेट कॉलेज होंगे। तो सबसे पहले यहाँ पे हम कॉलेज की बात करने वाले हैं कि कौन-कौन से कॉलेज हैं और कितनी वहाँ पे फीसेज आपकी रखी गई है। तो सबसे पहले देख सकते हो आप जो आपके तीन यहाँ पे गवर्नमेंट कॉलेज है जो कम्प्लीटली फ्री हैं। यहाँ पे सीट भी आप देख सकते हो, आपका एक कॉलेज है गोपेश्वर चमोली में, एक कोटद्वार में है और एक आपका हरिद्वार में है। तो आपके ये जो तीन कॉलेज हैं ये आपके यहाँ पे जो है, तो इन कॉलेज में आपके जो हैं पचास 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 यानी कि डेढ़ सौ टोटल सरकारी सीटें हैं, ठीक है। कोटद्वार में आपकी कुछ सेल्फ फाइनेंस की भी सीटें हैं पचास सीट के अलावा, लेकिन पचास सीट यहाँ पे सरकारी सीटें हैं, ठीक है। तो इन इनकी फ़ीस की भी हम बात करेंगे। तो कोटद्वार की जो फ़ीस है स्टेट फाइनेंस की वो है सत्ताईस सौ उनचालीस रुपये और सेकंड ईयर की भी इतनी ही है, ठीक है। तो जो कॉलेज आपके गवर्नमेंट है उनमें जो आपकी सरकारी सीटें हैं वहाँ पे फ़ीस लगभग तीन हज़ार तक है, यानी कि दो हज़ार से लेकर तीन हज़ार के बीच है। इसके बाद जो हम बात करेंगे वो आपके आ, करेंगे यहाँ पे जो आपके कॉलेज हैं जो है तो गवर्नमेंट लेकिन सेल्फ फाइनेंस है, ठीक है, और स्टेट कोटे की यहाँ पे सीट है। आ, तो देख देख सकते हो आप इन कॉलेज में आपके आ, आ, को गोपेश्वर चमोली में पचास सीटें सेल्फ फाइनेंस की भी हैं, कोटद्वार में भी हैं, अगस्त मुनि, देहरादून, उत्तरकाशी, बेदीखाल, नैनी डांडा, जयहरीखाल, आप इन कॉलेज को देख सकते हैं। तो यहाँ पे जो आपके ये दो जो दो कॉलेज थे यहाँ पे पचास सीटें तो सरकारी थी लेकिन पचास सेल्फ फाइनेंस की भी सीटें हैं, तो हंड्रेड सीटें वहाँ पे टोटल है, ठीक है। तो आपकी जो ये कैंपस है गोपेश्वर में इनका, और जो अदर यहाँ पे कॉलेज है ये गवर्नमेंट कॉलेज है, ठीक है। तो इनमें पचास, इन दो कॉलेज में पचास तो सरकारी सीटें हैं लेकिन पचास सेल्फ फाइनेंस की भी सीटें हैं। इसके अलावा आप अपने नियरेस्ट कॉलेज देख सकते हो, जो भी आपका नियरेस्ट कॉलेज है, हाँ ठीक है। तो देखो जो कॉलेज गवर्नमेंट है बट सेल्फ फाइनेंस है, उनकी जो फीस है वो थर्टी फाइव थाउजेंड रुपये यानी कि पैंतीस हज़ार रुपये यहाँ पे रखी गई है, ठीक है। तो आप देख सकते हो जो सेकंड टाइप के कॉलेज हैं वो ये हैं, इनमें पैंतीस हज़ार फीस है और इनमें जो स्कॉलरशिप है O B C, S C, S T उनको भी कुछ स्कॉलरशिप पच्चीस से लेके तीस हज़ार तक स्कॉलरशिप वापस मिल जाती है। और जो सरकारी कॉलेज जो हमने ऊपर बताए थे इनमें भी तीन हज़ार तक फ़ीस आपके वापस मिल जाती है। तो सेल्फ फाइनेंस में जहाँ पे पैंतीस हज़ार फ़ीस आप देंगे वहाँ पे आपको पच्चीस से तीस हज़ार वापस भी मिल जाएगी। और जो ये सरकारी कॉलेज थे यहाँ पे आपको तीन हज़ार तक ही फ़ीस मिलेगी, स्कॉलरशिप मिलेगी, क्योंकि फ़ीस ही यहाँ पे बहुत कम रखी गई है। तीसरे टाइप के जो कॉलेज हैं वो आप देख सकते हैं, ये सारे प्राइवेट कॉलेज हैं। हरिद्वार में भी हैं काफ़ी सारे कॉलेज, देहरादून में भी हैं, उत्तरकाशी में भी पिट्स B.Ed कॉलेज है, और इसके अलावा हरिद्वार और चमोली में भी है हिमालयन इंस्टीट्यूट। तो आप अपने नियरेस्ट कॉलेज देख सकते हैं, ठीक है। तो ये काफ़ी सारे कॉलेज ये प्राइवेट हैं। अब इनकी फ़ीस की बात कर लेते हैं। इनकी फ़ीस आपकी रहने वाली है लगभग पैंतालीस थाउजेंड के आसपास। ये कुछ कॉलेज में थोड़ा ज़्यादा भी हो सकती है और कुछ कॉलेज में थोड़ी सी कम भी हो सकती है, लेकिन लगभग पैंतालीस हज़ार आपकी फ़ीस यहाँ पे रहने वाली है, ठीक है। और ये आपके कॉलेज सारे के सारे, इनमें कुछ स्टेट कोटा के हैं और कुछ आपके सेल्फ फाइनेंस के हैं। वैसे तो कॉलेज तो सेल्फ फाइनेंस के हैं, बट कुछ सीटें स्टेट कोटा की भी इनमें हैं, वहाँ पे आपको स्कॉलरशिप भी मिलेंगी जो स्टेट कोटा की सीटें होंगी यहाँ पर। तो देखो फ़ीस का हमने बता दिया, एक बार फिर से बता देते हैं। जो B.Ed की स्टेट फाइनेंस के सरकारी कॉलेज हैं, जो तीन कॉलेज हमने बताए, वहाँ पे फ़ीस आपकी इतनी है सत्ताईस सौ उनचालीस, लगभग तीन हज़ार तक आप इसको मान सकते हो। और जो सेल्फ फाइनेंस के B.Ed के कॉलेज हैं उनकी फ़ीस पैंतीस हज़ार रुपये है, फर्स्ट ईयर की भी सेकंड ईयर की भी। और जो प्राइवेट कॉलेज जो अदर हमने थर्ड टाइप के बताए, वो कॉलेज की फ़ीस वहाँ पे लगभग पैंतालीस हज़ार के आसपास है। अब देखो काफ़ी सारे स्टूडेंट को चॉइस फिलिंग के लिए कॉलेज यहाँ पे पूछने थे कि कौन से कॉलेज वो चॉइस फिलिंग करें। देखो सबसे पहले आप जो चॉइस फिलिंग करेंगे वहाँ पे आपको कुछ कॉलेज चॉइस फिलिंग के लिए मिलेंगे, लगभग आपको 10 से 12 कॉलेज चॉइस फिलिंग करने के लिए होंगे आयोग। तो सबसे पहले आपको जो कॉलेज चॉइस फिलिंग करने होंगे वो आप करोगे जो कि आपके गवर्नमेंट कॉलेज हैं। अगर आपको कैंपस और गवर्नमेंट मिल जाते हो तो काफ़ी अच्छी बात है, क्योंकि यहाँ पे फ़ीस काफ़ी कम होगी। अगर आपके नंबर जो हैं ढाई सौ से ज़्यादा हैं, लगभग ढाई सौ से ज़्यादा अगर आपके नंबर हैं तो आप इन कॉलेज को फर्स्टली प्रेफरेंस देंगे। इसके बाद जो आपके ये कॉलेज है, जो आपके नियरेस्ट कॉलेज है, ठीक है, जो भी आपका नियरेस्ट कॉलेज है सेल्फ फाइनेंस का, उसको आप चुनेंगे। थर्डली अगर आपको प्राइवेट से भी कर रहे हैं, आपके नंबर थोड़े से कम हैं, तो आप इन कॉलेज को भी वहाँ पे चॉइस फिलिंग करेंगे। तो देखो जो आपकी तीन राउंड की काउंसलिंग यहाँ पे होने वाली है, इसमें जो फर्स्ट राउंड की काउंसलिंग होगी उसके लिए आपको जो कॉलेज फिल करेंगे उसमें तीन मेरिट आपकी लगेगी। फर्स्ट मेरिट लिस्ट में आपको इन कॉलेज की मेरिट लिस्ट लगेगी। सेकंड में आपको जो आपके ये वाले कॉलेज हैं गवर्नमेंट बट सेल्फ फाइनेंस, इनकी लगेगी। और थर्ड मेरिट आपकी वहाँ पे प्राइवेट कॉलेज की लगने वाली है, ठीक है। तो फर्स्ट राउंड की काउंसलिंग में आपको सबसे पहले जिनके अच्छे नंबर हैं वो सबसे पहले गवर्नमेंट कॉलेज भरें, फिर सेल्फ फाइनेंस विद गवर्नमेंट और थर्ड प्राइवेट भरें, ठीक है। जिनके काफ़ी कम नंबर हैं वो यहाँ पे सेल्फ फाइनेंस और गवर्नमेंट भरें। वैसे आप एक कुछ कॉलेज गवर्नमेंट के भी भर सकते हैं। और अगर बात करें पिछले साल की मेरिट लिस्ट की, तो पिछले साल जो आपकी गवर्नमेंट कॉलेज की गई थी विदाउट सेल्फ फाइनेंस वालों की, वो लगभग 300 प्लस गई थी, ठीक है। और सेल्फ फाइनेंस की लगभग 250 प्लस गई थी। और प्राइवेट में आपको जिन्होंने क्वालिफाइड किया सबको एडमिशन मिल जाते हैं। तो आप इसके अकॉर्डिंग भी, यानी कि अगर आपके थोड़ा इससे कम भी हैं पिछले साल से नंबर, क्योंकि इस बार मेरिट थोड़ी सी कम भी जाएगी, इनसे कम भी कॉलेज है, उसके अकॉर्डिंग आप अपने कॉलेज को प्रेफरेंस दे सकते हो।
जिनके अच्छे मार्क्स हैं वो तो पहले गवर्नमेंट ही चुने, जिनके मीडियम है वो भी पहले गवर्नमेंट ही चुने, और जिनके लोएस्ट नंबर है मतलब 200 से कम, वो सेल्फ फाइनेंस और प्राइवेट कॉलेज चुने, क्योंकि गवर्नमेंट मिलने के चांसेस वहाँ पे थोड़े से कम हैं। तो इसके अकॉर्डिंग आप अपने कॉलेज को फिल कर सकते हो अपने नंबर के अकॉर्डिंग और अपने चॉइस के अकॉर्डिंग जो आपके आसपास कॉलेज है। तो देखो हमने काफ़ी सारे डाउट्स आपके क्लियर कर दिए हैं। आपको जो चॉइस फिलिंग करनी है, फर्स्ट, फर्स्ट आप गवर्नमेंट कॉलेज करें, फिर सेल्फ फाइनेंस करें, थर्ड आप प्राइवेट कॉलेज को करें। तो फर्स्ट राउंड की काउंसलिंग में ही ये होगा और जब फर्स्ट राउंड की काउंसलिंग कंप्लीट होगी उसके बाद यहाँ पे मेरिट आनी स्टार्ट होगी। तीन मेरिट लिस्ट आपकी पहले लगेगी। और जब देखो जो सेकंड, सेकंड काफ़ी सारे स्टूडेंट कहते हैं कि क्या हमें सेकंड के लिए रुकना चाहिए सेकंड राउंड के लिए, तो अगर आपके अच्छे नंबर हैं, 200 या उससे ज़्यादा नंबर हैं या उससे कम भी हैं, फिर भी आपको फर्स्ट राउंड की काउंसलिंग यहाँ पे करा लेनी चाहिए, क्योंकि जो यहाँ पे होता है कि जो सरकारी कॉलेज हैं और सेल्फ फाइनेंस ये फर्स्ट राउंड की काउंसलिंग में ही फिल हो जाते हैं। सेकंड में प्राइवेट बचते हैं और थर्ड में जो प्राइवेट होते हैं वही बचते हैं। तो फर्स्ट राउंड की काउंसलिंग आपको करा लेनी चाहिए। अगर आपके कम मार्क्स भी हैं फिर भी आप कुछ कॉलेज गवर्नमेंट के रखें और कुछ प्राइवेट के रखें, फिर भी आपका फर्स्ट राउंड की काउंसलिंग में ही नाम आ जाएगा। ठीक है, मतलब आपको सेकंड के लिए सेकंड का वेट नहीं करना होगा। तो I hope आपके सारे डाउट क्लियर हो गए होंगे। अगर आपके अब भी कोई डाउट है तो आप उन्हें कमेंट में हमें बताएं। नेक्स्ट वीडियो जो होगी वो उसी के रिगार्डिंग B.Ed की आ, होगी। तो I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी। Thanks for watching this video. Bye bye, tata, मिलता है नेक्स्ट अपडेट में।